नमस्कार, मैं आशा स्वागत करती हूँ आप लोगों का अपने चैनल Asha cooking corner में। और आज मैं बनाऊंगी ये बहुत ही टेस्टी सा और बहुत ही हेल्दी, साथ में बहुत ही ठंडक देने वाला गोंद कतीरे का शरबत, जो कि गर्मियों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, क्योंकि ये काफ़ी ठंडक देने वाला है और इस तरीके की भयानक गर्मी में ये हमें अंदर से भी ठंडा रखता है और साथ में तरोताज़ा रखता है। तो यहाँ पर मैंने लिया है सबसे पहले गोंद कतीरा और इसको इस तरीके से मैंने थोड़ा कूट लिया है। आप चाहें तो मिक्सी के अंदर डालकर भी इसको पीस सकते हैं, लेकिन मैंने इसको इस तरीके से कूटा है। अब इसको पानी डालकर भिगो कर रख देंगे हम 4 से 5 घंटे के लिए। और भीगने के बाद ये कुछ इस तरीके का हो जाएगा, जेल टाइप का हो जाएगा ये इस तरीके। और इसको अब मैं डाल दूँगी मिक्सी के जार के अंदर। और अब मैं इसके अंदर डालूँगी, यहाँ पर मैंने ली है मिश्री, ये धागे वाली मिश्री है, इसको मैंने थोड़ा सा तोड़ लिया है और अब इसको मैं डाल दूँगी इस गोंद कतीरे के अंदर। मिश्री भी जो है तासीर में ठंडी होती है तो काफ़ी फ़ायदेमंद होती है ये गोंद कतीरे के साथ इसका शरबत बनाकर पीने से। अब मैंने इसके अंदर डाला है नींबू, एक नींबू मैंने इसके अंदर निचोड़ दिया है। अब मैंने लिया है यहाँ पर काला नमक, इसके अंदर डाला है। और अब मैं इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी जार के अंदर। तो ये देखिए, मिक्स करने के बाद ये हमारा जो है शरबत तैयार हो गया है। अब मैं ये आधा गिलास शरबत मैंने लिया है और इसके अंदर अब मैं डाल दूँगी बहुत ही चिल्ड पानी, आप बर्फ़ भी डाल सकते हैं। और ये हमारा बहुत ही टेस्टी, हेल्दी और ठंडा जो गोंद कतीरे का शरबत है वो तैयार है। तो ज़रूर से इस रेसिपी को बनाएं और अच्छी लगी हो तो लाइक भी ज़रूर करें।